कुछी ने मुझसे कमेंट सेक्षन में पूछाये कि मą हात ऊपर तरके सेक्स कैसे किया जाता है इस ही इस चीज है बहुत बा किया है कि इस चीज को जाता है कि हाथ ऊपर करके sex कैसे किया जाए इसे bondage कहते हैं यह sexual act होता है जिसमें दो लोग से mindset के इस bondage act को enjoy करते हैं कोई भी जोई इस act को perform करना चाहता है जाहे वो male हो या female एक dominant condition में होता है तो दूसरा उसको surrender करता है अब मान लो चाहे husband and wife है तो husband अगर अपनी wife के साथ यह bondage sexual act करना चाहता है तो वो पलंग के किनारे पर उसके हाथ बांद के या फिर pole के साथ उसके हाथ ऊपर बांद के उसकी body के साथ खेलता है उसके अंगों को stimulate करता है fingering करता है tease करता है मज़े लेता है enjoy करता है तो यह सारी चीज़े होती है इस bondage act में जिसमें दो लोग अपनी कला का प्रदर्शन करते हैं और देखो इस act का मज़ा दुगना हो जाता है खासकर उस वक जब कोई dominant male अपनी partner के हाथ उपर बांद कर उसकी thighs के बीच में अपने ह आई यह जो शब्द उस वक्त उसके मूँ से निकलते हैं यह कही न कहीं उसके dominance वक्तितू को प्रदर्शित करते हैं और यही चीज़ सुनकर वह जो लड़की अर्ड़की अर्ड़ी सरेंडिंग पोजिशन में होती है बहुत सब्सक्राइब होती है सरेंडिंग पोजिशन म हाथ ऊपर करके या पैरों को बांद कर सेक्स करना है इसमें वराइटी पाई जाते है और इसे कोई भी कर सकता है ऐसा नहीं इसे अन्मेरिट लोग की करने की चीज़ है इसे husband and wife भी कर सकते हैं married couple भी कर सकते हैं यह dominant और feminine के बीच में भी होता है dominant or submissive के बीच में भी होता है और दो लोग जो की dominant position में ही है मतला male और female दोनों ही dominant category की हैं वो भी इसे करते हैं आप लोग इस सोच रहे होंगे कि या वो दो लोग जो की dominant category से belong करते हैं वो भी बांद कर सेक्स करते हैं एक दूसरे को जबकि हमने तो यही सुनाएं गी आर एक dominant होता है तो dear सच तो यह है कि हर dominant personality में सबमेंसे व्रूप उसका छुपा हुआ होता है लेकिन वो नजर नहीं आता आज ही नहीं सकता वो निकले गाए नहीं उसका सबमेंसे व्रूप आप देखी नहीं सकते कभी भी तो यह जो bondage एक तो होता है जिसमें दो लोग dominant category के होता है इसे enjoy करते हैं तो उस दोरान वो एक दूसरे को अपना वो सबमेंसे व्रूप दिखाते हैं एक दूसरे वो surrender करते हैं खुशी-खुशी क्योंकि उनका जो सबमेंसे व्रूप है वो हर किसी के लिए तो है ही नहीं ना उनकी परसनल लाइफ में जो लोगों को डील कर रहे होते हैं जाया उनके सगे तो ये सबमेंसे व्रूप उनका नजर ही नहीं आता है आ ही नहीं सकता है क्योंकि अंदर की चीज़े अलाओ ही नहीं करती तो जब वो दो लोग जो dominant property के हैं जब एक साथ मिलते हैं sexually इन चीज़े को enjoy करते हैं तो अपना control एक दूसरे को दे देते हैं उन्हें उसमें बहुत वो अपना सबमेंसे रूप उसे दिखा पाएगा और खुद को free कर पाएगा धीला छोड़ पाएगा क्याने का मतलब देखो यह है कि इस बंदने बांदने वाले act को कोई भी कर सकता है बस आपको करने का तरीका आना चाहिए आपको यह पता रहना चाहिए कि आपकी limits क्या ह है वो आपको decide करके चलनी है रोप से बांदना है टेप से बांदना है या कोई metal का use करना है आपको pain कितना देना है उसे hurt कितना करना है ताकि उसे उस pain में भी pleasure का अहसास हो यह चीज़े आपको decide करनी है आपको पता होना चाहिए कि उसका comfort level किया है अब आप तो देखो money money कि मैं तो अपनी वाइफ के साथ बांद करी सेक्स करूंगा इसका excitement level बढाऊंगा इसे sexually arouse करूंगा लेकिन अगली तो depression में चलीगी क्या मेरा husband यह जंगली जानवर बनकिया है तो महाल भी तेयार करना होता है mindset पे काम करना होता है उसके लिए चीज़े नहीं है उसने नहीं नहीं रेखा जाके उसे नीली फिल्मे देखने का शौक नहीं है ना उसने किसे मैगजिप में देखा ना वो यह इस चीज़ को समझती है क्योंकि यह जो bondage है यह वीडियो सम अपने आपनी एक अलग lifestyle है अब उसे तो इन चीज़ों के बारे में नहीं पता वह तो एकी तरह यह जानती है कि हजबन ऊपर और वाइफ नीचे एक ट्रैडिशनल वे में जो सेक्स होता है उसमें तो वही देखा है वही सुना है और सब लोग को ही करते हैं उसकी कैटेगरी में जितने भी लोग आते हैं उसी तरह से सेक्स होता है आप जो उसके लिए नया कुछ लेकर आ आप स्ट्राइल तो यह समझ ही नहीं पाएगी कि क्या है यह जीज यह बंदना बांदना आखों के पट्टी बांदेना एंज्वाए करना पेंवे प्लेजर का हैसास करना यह सब चीज उसके नहीं है तो आपको माईट को भी प्रिपेर करना होगा अपना भी और उसका भी करने के तरीके भी अanki एक final मिंट में न्हें चुरू करोगे ना पूरा बीडयासम तो नीशुरू करओगे ना वो यह बीडयासम वाले लोग करते है उस तरी कि सथन ही करना ना वस आपको तटार का लागाने के लिए हल्का फूलका बन्दने बांदने वाला है ओन करना है अ बाकिए डिपेंड करता है कि अगर कोई आपकी पार्टनर इस तरह की है कि उसे कुछ जादी मज़ा आगया तो आप इसका लेवल भी बढ़ा सकते हैं और मज़ा लेने के लिए वो कोई भी नया एक्ट है जो कि आप अपनी सेक्स लाइफ में ट्राय करना चाहते हैं इसमें होना बहुत जरूरी है आपसी रजाबंदी होना बहुत जरूरी है और अगर आप दीप में इस बॉन्डेज एक्ट को समझना चाहते हैं तो इसके उपर में पहले भी कहीं बार वीडियो बना चुकी हूँ मैंने विस्तार से एक्स्प्लेइन किया हुआ है देस्क्रिप्शन बॉक्स मैंने वीडियो का लिंक दे दिया है आप चाहे तो वीडियो जाकर देख सकते हैं तो यह था मेरी तरफ से फुल इंफोर्मेशन कि बांध कर हातों को उपर करके बांध कर सेक्स कैसे किया जाता है उमीद करते हूं आपको वीडियो पसंद आया हो ऩटो कर दो לד रिंद प्रियों सकते हैं दोर्मेशन को यह वीडियों से वीडियों है एंबरी इंद शेता हैं वीडियों को पस्वाल वीडिवे तर दाल दोली बॉल्स अपल्मदमस RED Lab कल मैंफ़ से कित जो एंवें गयाय